अज हम आपको बताएंगे प्लैनेट अईरुवेदा स्पेशलिटी के बारे में यहां अईरुवेद ट्रीटमेंट कैसे होता है और लोगों का क्या एक्सपिरियंस है और बात करेंगे डॉक्टर विक्रम चोहान और उनकी पूरी टीम से पेशन्स से भी बात करेंगे कि उन्हें आईरुवेद का कितना फायदा हुआ और कितने समय में हुआ जैसे पेशन्स आते हैं सबसे पहले गेट पर उनकी एंट्री होते हैं I hope you have seen that फिर रेसेप्शन पे आते हैं रेसेप्शन पे उनकी डीटेल्स लेते हैं Like patient का नाम क्या प्रॉबल्म है क्या उनकी एज है कहां से आए है कितने time से वो इस disease से परिशान है और then उनको नंबर मिल जाता है और नंबर के according लिक फॉर्स सम-फॉर्स अवेस पे दॉक्टर के पास जाते हैं, लेकिन दॉक्टर के पास जाने से पहले उनकी सारी डीटेल्स ली जाती है, जिसको हम हिस्ट्री कहते हैं, उसमें पेशन्ट की डाइट क्या है, पेशन्ट कब से बिमारी से परिशान है, और लाइफस्टाइल कैसा है, उसका किसी और बिमारी से दॉक्टर विक्रम चोहान चंडिगर के मशूर आयरुवेद एक्सपर्ट हैं। वो प्रमुक आयरुवेदिक क्लिनिक, टेली मेडिसन सेंटर, ओनलाइन आयरुवेदिक क्लिनिक, आयरुवेद इंसेकलोपीडिया और हर्बल प्रोडेक्ट बनाने वाली कमपनी, प्लैनेट आ के हजारों मरीजों का इलाज कर चुके हैं। समाज में फैली हुए एरुवेद से पता नियुक्त द्वाई गरम है, या आयरुवेद की द्वाई काम निकरती या धीरे काम करती है, यह सब कुछ गया आयरुवेद में पता निकूं से केमिकल डाले हुए है, ऐसा कुछ नहीं है। ब्रह्मा जी के मुख से निकला हुआ ब्रह्मा जी ने इस स्रिष्टी पैदा करी थी तो जो ब्रह्मा जी ने इस स्रिष्टी को पैदा किया उन्होंने ये वेद हमें दिया आयरवेद जो है उन्होंने उनके मुख से जो एक लाक्ष लोग निकले इस मेशीन को मेंटेन करने के लिए और इस मेशीन कैसे चालू रह जीवन का ग्यान, मतलब knowledge of life तो इसमें जड़ी बूटियां जो है, natural है purely 100% nature से जो पैदा होती है जड़ी बूटियां उनसे हम medicines बनाते हैं और वही patients को देते हैं, उसे patients ही को जाते हैं डोक्र चोहान प्राचीन भारते उपचार पधती आयरुवेद के ज्यान का ना सिर्फ भारत में बलकि पूरी दुनिया में परचार परसार कर रहे हैं डोक्र चोहान को fatty liver, kidney failure, दमा, घुटनों का दर्द समेथ सभी प्रकार की पुरानी और नई बिमारियों के इलाज का अनुभव है वो लक्षन के बजाए रोगों की जड़ पर ध्यान केंद्रित करते हैं और उसी के अनुसार इलाज करते हैं तो अब सारी परिवार को साथ आठ लोग परिवार के आये हैं अभी आपके सामनी थे जो सारी फैमली आई थी है तो विश्वास बन जाता है जब पेशेंट ठीक हो जाता है तो आयरवेज से बिमारियों ठीक होती है वो भी गुगल नहीं महलदी से खतम हो जाते है इसको कहते हैं ना कि यह इन्फेक्शन हो गया कोई दवाईयां एंटिबैटिक काम नहीं कर रही और बहुत टेस्ट करा लिए और सब एंटिबैटिक रिस्टन है उसमें भी हमारी आयरवेज की जड़ी बुटियां काम करती है तो बस सिरफ ट्राई करने की देर है एलोपेथिक डॉक्टर ट्राई नहीं करते हैं वो अलॉह ही नहीं करते कि आप आयरवेज की दवाई जड़ी बुटिक किसी पेशन को दे दें साथ में तो आप ट्राई करके देखें डेफिनेटली रिजल्ट्स मिलेंगे उन्होंने गोर्स मैनियोल फोर हीलिंग किताब लिखी है जिसका यूरोप की कई भाशाओं में अनुवाद हो चुका है उनके पास हीलर सेटिफिकेट है जिससे उन्हें यूरोप, अफरिका, अमेरिका, यूके, मध्यपुर्व के देशों समेथ पूरी दुनिया में इलाज की अनुमती मिल जाती है आयरवेद कहता है कि पांच तत्वों से हमारा स्रीर मना है पांच तत्वों से सारी स्रिष्टी बनी है जैसे जैसे कफ, पित और वाथ हमारे शीर को धारन करते हैं वैसे सोम सूरे अनिल पूरी स्रिष्टी में तो जो पांच तत्व जो दुनिया में हैं वही हमारे स्रीर में है उनका इंबैलेंस हो जाता है उसको हम बोलते हैं कि ये डिजीज होगी तो आप cancer कहलो उसको आप politis कहलो उसको आप blood cancer कहलो आप liver disease liver phil कहलो kidney disease कहलो skin disease कहलो English में वो सब नाम संस्कृत में तो नहीं है संस्कृत में यही है कि जो आपके दोश्यों का imbalance हो गया आपके 5 तत्वों का imbalance हो गया उसको balance कैसे करना है तो आज अरुवेद में जड़ी बुटी हैं डाइट बताई गई हैं लाइफस्टाइल आहार विहार विचार इससे आपके जो तत्व हैं वो balance हो जाते और उससे जो diseases हैं गया बोनी शुरू जाती है उसे हमें कोई जुरूवत निया है विकारो नाम अकुष्ला ना जिरियत कदाचेन ना ही सर्वे रोगा ना मस्तो दुर्वास्थिती सबी बिमारियों के नाम नहीं लिखिये जा सकते नाहीं डूंडे जा सकते हैं उनकी जुरूवत भी नहीं है ये आईरुवेद में ये श इसका बात तो नहीं बढ़ गया इसका कफ तो नहीं बढ़ गया या कौन सा इंबैलेंस है तो उस इंबैलेंस के साब से हमारे जड़ी बूटिया पहले से ही वही देनी है उसे हो ठीक हो जाएगा हिरोप में एक्सिलेंस सेंटर ओफ अईरुवेद की स्थापना करने के लिए उन्होंने P.E.A.C.E. NGO की स्थापना की वो प्रकृति को नुक्सान पहुंचाए बगैर बिमारियों को रोकने और स्वस्त रहने में लोगों की मदद करने के मिशन पर है प्लैनेट अईरुवे सबी समसाओं का समाधान मिलता है दूरवा घास का रस लीजिए दनिया पुदिनना पित्ते के पत्तों का रस लीजिए आमला डालेजिए थोड़ा उसमें वीट ग्रास डालेजिए ग्रीन जूस बना करके 50 ml लीजिए तो आपके प्लैटलेट विदिन वन डे बढ़ जाएंगे रेड जूस लीजिए शाम को उसमें चुकंदर, गाजर, अनार, सेव यह डालके उसका रस पियो आपके प्लैटलेट बढ़ जाएंगे तो यह सिंपल सा फार्मूला प्लैटलेट बढ़ाने का तो गरगर में उपलाब्द है यह आरवेद है तो इसी से पित शात हो जाता है प्लैटलेट कम हो जाना है तो कईयों को यह भी है कि आरवेद बहुत गरम है अब धनिया क्या गरम है दनिया बहुत ठंडा है किसी को एसिटी है मालो किसी को अलसर है पेट में उसका अलसर ठीक हो जाएंगे किसी को कॉलन में अलसर है उसका ब्लड आना बंद हो जाएगा कॉलाइटस जिसको बोलते तो ये बहुत सारी simple simple जड़ी बुटियां बहुत कारगर हैं और बहुत जल्दी असर करती हैं अगर ulcerative colitis में किसी को blood आ रहा है every day तो simple धनिया जो है उसका 50 ml juice और उसमें दूर्वा घास का रस मिक्स कर ले या शीशब के पत्ते का रस मिक्स कर ले या गेंदे के फूल का रस मिक्स कर ले या अकेला दनिया का रस भी पिले उससे उसका blood आना बंद हो जएगा Planet Ayurveda मेरी organization है मैंने 25 साल पहले उसको शुरू किया था पूरे planet पे Ayurveda को फिलाने का मैंने एक mission सोचा था तो वो mission अभी तक चल रहा है काफी countries में यॉरप में अमेरिका में केरणा में साओथ इस्ट एशिया में अफरिका में सिंगापूर में सब जगा हमारे planet Ayurveda के मैं खुद जाता हूँ वहां पे patients देखता हूँ मेरे मेरे पास team है doctors की वो सब जाते हैं उनको हम यहां से बेजते हैं वो classes भी लेते हैं वहां पर आरवेद पढ़ा रहे हैं वहां के जो doctors है यॉरप के वो आरवेद पढ़ने के चुक हैं वो हमारे students है तो एक peace नाम की हमने एक सहस्ता भी बनाई है वहां पे और एक planet आरवेदा ancient wisdom school भी है हमारा जो हम वहां पर पढ़ाते हैं आरवेद पढ़ाते हैं आरवेद की जो विजटम है तो यह लोग पढ़ रहे हैं और लोग सीख भी रहे हैं और हमारे देश के जो लोग हैं वो अभी भी doubtful or skeptical हैं कि यह आरवेद काम करता है कि नहीं करता ह तो यह doubts जो है और निकालने पढ़ेंगे इसको अपनाना पढ़ेगा जो modern doctors हैं उनको भी सिखना पढ़ेगा कि कैसे काम करता है और definitely जो है देरे देरे इसकी popularity भी बढ़ेगी और लोगों को बेमारियों से छुटकारा वही मेलेगा जो आपकी health problems है आप उनको prevent कर सकते हो सब पर ऑफसे पेलें प्रिवेंट करने की जिम्मेबरी किसके पास है आपके अपने पास तो आएरविद में पटाया क्याओ स्वस्थ सवस्थरक्षानम आतुरस शे विकार प्रशब्नमऽ च अभी मकصद यहां कि सौस्थी केस्वास्त की रक्षा करना तो उसका तरीका का पानी प्रपर पियो और exercise जरूर करो exercise में आपका योगा आ गया प्राणयाम आ गया वो regular करो तो अगर आप exercise करोगे योग प्राणयाम करोगे oxygen की कमी नहीं होगी oxygen जब ज़्यादा होती ना मारे शीर में तो cancer पैदा ही नहीं हो सकता तो यह oxygen की कमी नहीं होने से यह आप बीमारियों से बच सकते हो तो यह जो simple सा message आयरवेट का कि आप अपने life को अपने हाथ में control लेजिए अपनी diet से, अपने lifestyle से, अपने अहार और अपने विचार से अपने विचारों को भी negative विचारों को भी खतम करो और खुशी-खुशी अपने healthy life को आगे बढ़ाओ 2023 के अंदर मुझे प्रॉब्लम स्टार्ट हुई थी, गैंगरीन की और क्योंकि मैं pre-diabetic patient हूँ, BP की भी मुझे problem थी तो इन सारी problem से मैं दिल्ली के जो बड़े-बड़े hospitals हैं उन में अपना इलाज करवा रहा था, जैसे आपका गंगाराम hospital हो गया, AIMS हो गया, BL Kapoor हो गया, MAX हो गया और यहां एक साल के पूरे treatment के बावजूद मुझे वहां से कोई आराम नहीं मिला फिर मेरे किसी नोन रिष्टिदार की एक recommendation के साथ मुझे पदाचला की planet Ayurveda एक ऐसा solution है, कैसा treatment वो प्रवाइड करते है, जहां आपकी इन सारी problem का solution आपको एक छट के नीचे एक साथ मिलेगा जबकि मैं surgery भी face कर चुका था, शुरुआत में मुझे यकीन सा नहीं हुआ कि ऐसा शायद possible है कि नहीं, उन्होंने मुझे बोला कि आप जाईए, आप जाके देखिए, आप इराज करवाईए, वहां से आपको definitely आराम मिलेगा मैं प्लानेट आयरुवेदा चड़िगड की शाखा में आया, यहां डॉक्साप से मेरी मुलाकात ही, उन्होंने मेरी प्रॉब्लम्स को तरीके से सुना, सारी डिटेल मेरी जानकारी ली किस तरह से मुझे बिमारी हुई, क्या-क्या मुझे तकलीफे हैं, क्या-क्या मुझे परिशानी हैं, क्या मैं ट्रीटमेंट ले रहा हूं अब तक और सारी तकलीफें देखने के बाद सारी मैडिसन को देखने के बाद उन्होंने जो मुझे प्रिस्क्राइब किया कि आप यह सारी मैडिसन आज से बंद कीजिए, और आयरुवेदिक मेडिसन पे आप शिट इंसुलिन पेशेंट के लिए यह सुनना कि आप इंसुलिन लेना बंद कर दीजिए और सीधा आयरुवेदिक को शिट कर दीजिए तो थोड़ा मुश्किल होता है इस बात को समझना की कैसे यकीन कर सकता है यह सब चीजे पॉसिबल है लेकिन डुक्साब ने मुझे बोला क मैंने की द्वाइयां ली और मुझे धीरे-धीरे आराम आना शुरू हो गया और आज दो महीने के ट्रीट्मेंट के बाद मैं यह कह सकता हूं कि मुझे इतना आराम है कि जब मैं पहली बार जोग्साब के बैसे आया था मैं वील्चेयर के पर था और आज आज मैं अपने प यह एक ऐसा इलाज है जिसमें आपको आपकी बिमारी से ही निजात नहीं मिलेगी बलकि एलोपेती तो टीट्मेंट से आप अपने शरीव का नुकसान कर रहे हैं और ना सिर्फ जेव का भी नुकसान कर रहे हैं उससे आप बच पाएंगे तो मेरी रेकमेंडेशन यही है कि आप अयरुवेदी के लाज के तरफ शिप्ट केजिए प्लैनेट आयरुवादा को एकसेप्ट कीजिए दुकर चोहान पंजाब राज्य धनवंतरी अवर्ड से भी सम्मानित किये जा चुके हैं पूर्विस यूनिवर्स शुष्मिता सेंग के हाथों ने इंटरनेशनल गलोरी अवर्ड दोहजार चोविस मिल चुका है पदम शिरी कंगना रनोत ने प्लैनेट आयरुवेदा को 2023 के बेस्ट आयरुवेद कंपनी अवर्ड से सम्मानित किया इसके अलावा उन्हें कई और सम्मानों से सम्मानित किया जा चुका है सबसे पहले मैं शुरुवात करना चाहूंगी कि जो हमारी मेडिसन्स हैं जितनी भी यह विदाउट एनी काइंड ओफ एडिटिव्स प्रेजर्वेटिव्स हैं और इनके कोई भी साइड एफेक्ट्स नहीं है अगर आप जो है आयरुवेदा एक्सपर्ट के अकॉडिंग जैसे वो प्रेस्क्राइब करते हैं तो यहां पर अभी हम थंडी पूडिया बना रहे हैं जो हमारे यूजुली पेशंट्स को बहुत जादा दी जाती हैं विकेज हमारे पास यहां मेजरली जो इस्चू जाते हैं वो पित दोशा से रिलेटिड आते हैं जैसे कि अलसरेट थंडी पूडियां हम बना रहे हैं यह हमारे फार्मसिस्ट आपको बताएंगे कि किस तरीके से यह थंडी पूडियां बनाई जाती हैं बेसिकली इसमें जितने भी इंग्रिडियंट्स रहते हैं वो सारे भस में होती है एक इंग्रिडियंट इसमें हर्बल है जो है जैसा कि आप यहां देख भी सकते हैं, जैसे यह यकृत पलिहान तक चून है, this is for any kind of liver disorder, किसी भी प्रकार की आपको liver से समबंदित बिमारी है, इतना ही नहीं बल्कि आप इसको तब भी ले सकते हैं, अगर आप अपने liver को fit रखना चाहते हैं, फिर हमारे पास Arjun T है, यह जित भी यह बहुत beneficial है, other than that अगर आप अपने heart को healthy रखना चाहते हैं, तो भी आप इसे ले सकते हैं, तीसरा हमारे पास यहां आप देख सकते हैं, यह जितने भी gym going people है, आज कल बहुत जादा हम देख रहे हैं, कि gym going people जो हैं, वो क्रेटीन से बना formula ले रहे हैं, और उसके साथ ह लिवर सपोर्ट टी, जो यहां रख रख ही है, वाइटमिन D3, मल्टी वाइटमिन अगर लेना चाहते हैं, या वाइटमिन डेफिशेंस के लिए कुछ लेना चाहते हैं, तो वो natural formulas हमारे पास हैं, देखो यह भी होता है, कि आयरुवेदिक जो मैडिसिंस होते हैं, उसको ल पास इसका है प्रूफ, बिल्कुल, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगी कि आपने बात करी कि पुराने जमाने में यह जड़ीबूटियां काम कर लही थी, आज के जमाने में किसी को विश्वास नहीं है, तो उनका मैं सबसे बड़ा डाउट यह क्लियर करना चाहते ह यह काम अब भी कर रही हैं, बट आपका क्या है कि जो पुराने जमाने में डाइट और लाइफस्टाइल था वो इतना अच्छा था कि उनको इमेडियेट रिजल्ट मिलते थे, तो इसका आपको जो रिजल्ट है वो इमेडियेट मिले तो आपको अपना डाइट और और रही बात इनके side effects की, यह हमारी जो है वो thought में हमारे बैठा हुआ है कि Ayurvedic medicines है जी वो हमें suit नहीं करती है, यह गरम होती है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, अगर आप किसी Ayurveda expert के मद्दे नजर रखते हुए उनकी guidance के according अगर आप लेते हो यह medicines आपको कोई भी side effect नहीं ह तो देखो जो हमारी medicines है, उनके उपर labeling करी गई है, बाकी आप जो है वो आप इनकी testing भी करवा सकते हो, कहीं पे भी लेके जाके, इनके उपर ingredients लिखे गए हैं कि इनमें क्या डाला गया है, steroids बिल्कुल भी नहीं है इन medicines में, इवन दो ऐसा ही हमारा जो formula ठंडी पुडिया है वो हम आपको अगर बना के दिखाएंगे तो आप देख पाओगे कि उसमें क्या-क्या चीजे डाली है, इसमें steroids बिल्कुल भी नहीं रहते हैं, यह safe है यूज के लिए, बस आपको जो है वो guidance के अंडर लेनी है, यह medicine सबसे पहले जो है यह ठंडी पुडिया बन रही है, इ प्रवाल पश्टी और रजद भसनी है क्या बेसिकली? बेसिकली यह mineral formulations है, और रजद भस्म जो है वो silver का भस्म है इसमें, तो ऐसे हमारे पास जाहर मोरा पिष्टी, कामदुदारस, अकीक पिष्टी, गिलोय सत्व, मुकता पिष्टी, रजद भस्म, यह सारी चीजों को 9 इनके साथ यह पुडिया बनाई जाती है, यह यूजली ऐसा नहीं कि अगर किसी को पित दोशा से रिलेटिट बिमारी है तो हमें लेनी है, यह जब भी हमारी तरफ से आपको गाइड किया जाएगा तब ही इनको लेना है क्योंकि यह स्ट्रॉंग रहती है और यह थोड़ा कि अलाई लिवर यह खा बिमारी अगर किसी को है या किडनी डिसोarडर है उसमें तोड़ा में पर्हेज करते है इंशकिकलाविके जिए मिनेरल टोच्वा तो लिवर और खिड़नी यह बहत बलीडिगि बमारी ही है इसमें तुझ बहुत हैं किसी बीडिसुम्डिशन में ब पित बहुत जादा बड़ा हुआ है तो आपके नाख से या कहीं बार बोड़ी से ब्रेंग हो लग जाती है तो आप यह मेडिसी उस जिसको रोक सकती है अब यह बहुत इमीडियेटली नहीं हमें देना होता है अगर पेशन को बहुत जादा कोई खुरानिक कंडिशन है इन आप केस्ट वी हाफ तो अभी यह क्या डाल गए है अभी यह यह अपिश्टी डाल गए है तो यह जो फॉर्मिलेशन है में इनली हम इतीप के पेशेंट् प्लेटलेट काउंट लो हो जाता है तो ब्लीडिंग होने के चांसे रहते हैं जिन में बहुत जादा हैवी ब्लीडिंग है लेडीज है उन्हें पीरिट्स के दौरान बहुत जादा हैवी ब्लीडिंग रहती है तो उस दौरान यह हम देते हैं पुडिया अगर बायचांस क इसमें पित्दोष बहुत जादा हाई हुआ हुआ है और वो कंट्रोल में नहीं आ रहा है जैसा कि यह हिस्ट्री रूम है तो रिसेप्शन के बाद सबसे पहले पेशिन यहां आते हैं तो हम हिस्ट्री में हम प्रोपर उसकी शिंटम या उसकी बीमारी हम पूरा इंकल्यूड करते हैं तो जैसे पेशिन अगर ओन गोइंग है या न्यूड वह है तो उसका रिकॉर्ड हमारे पास होता है तो सबसे पहले पेशिन्ट आता है तो हम पूछते हैं कि उसको क्या बिमारी है ठीक है या उसके अलावा उसको लाएवस्टायल डिसोर्डर डायबटीज थायरे है जाए शुगर वगएरा भीपी दिक्कत हैं तो हम गोंगे जाहित करते हैं उसके बाद उस एक चीफ मंगरा सब्तब मयरा जो भी होते हैं कि उसको कोई इसको पूरा ब्रीफ लेटे कि कॉई acidity कोई बीस अहों हम उसको पूरा ब्रीफ लेते हैं ठीक है पर्सनल हिस्ट्री लिखते हैं जिसमें हम उसके एपटाइट सिलीब यूरीन वगधा की प्रोपर लेते हैं तो वैसे और वेधा होता है लोगों का लास्ट डॉप्शन होता है तो ऐलोपेटी में सारी तरह तरह जाके फिर लास्ट में आयरवेधा पे पीसेंट आता है तो ओ जैसे आयरवेदा में डाइगनोसिजम नाडी चेक करके भी करते हैं तो बाकि हमारे आयरवेदा का हम वो इंकलिउड करते हैं और उसके बाद हम डाइट का मेंली ध्यान रखते हैं कि पेशिंट को डिजी से रिलेटिड अधाइट है वो फ्रोपर बताते हैं कि किस चीज में क्या खाना है किस चीज में क्या वोइड करना है वेजी टेबल्स कोई फ्लैश फूड है या मिल्क प्रोड़क्ट है या फूट से या कोई अधर होम रेमेडी है या कोई हर्बल रेमेडी है कोई एक्सरसाइज है योग है हम उसका पूरा ब्रीफ समझाते हैं पेश्ट करते अम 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 कि अधिया आइरवेधिक में पिछले 22 यह से जुड़े होगा है और यूँ वोट बिलीव कि हम अपनी फैमली में भी भी आलवेस ट्राइए कि हम इवन मैं अपने पैट्स को भी आइरवेधिक ही देती हो क्योंकि हम देखो पिछले 22 यह से प्योरली आइरवेधिक ट्रीप्मेंट फॉर आल काइंड ऑफ प्रब्लम्स और क्रॉनिक से क्रॉनिक जैसे की कैंसर इटिपी प्लेट की प्रॉब्लम कोविड के बाद बहुत बढ़ गी है बहुत सारे पेशेंट्स जिनको प्लेट डाउन विटाउट रीजन उनको पता भी नहीं होता हो टेस्ट कराते हैं अचानक से ब्लू स्पॉट्स पढ़ रहे हैं चेक कराते हैं तो पता लगता है कि प्लेट डाउन है तो हम ऐसे क्रॉनिक ट्रीटमेंट्स लिवर फेलियर किड्नी फेलियर चैंसर हर तरह के ब्रेंट यूमर्स ओवरिज मेंसिस्ट किसी को सर्विक्स मेंसिस्ट हुमारे पस कोई लिपाट फ्रीज वाले नहीं आते हैं तो हमारे पस मोटी मोटी फाइल्स लेकि पहले सी लोग आयोते हैं फिर जब हम से बिचारे दुबारा पुछ हम इवन काव थेरपी भी करते हैं काव उरिन थेरपी होती है कुछ मेडिसन को काव उरिन से कंस्यूम करना होता है उसका एफेक्ट वह 10 ताइमस बढ़ जाता है देखो हमारा डॉक्टर विक्रम का उपडी सिर्फ दो दिन रहता है नॉम्ली दॉक्टर्स आ देर इन देर क् करते हैं हिमालयाज में हम जड़ी भूटिया हमारी कहां से आ रही है कुछ केरला से आती है तो उनकी प्रिक्योर्मेंट को चेक करना फ्रॉम्द रॉम्द रॉम्द रॉ मिटीरियल तो दा फाइनल प्रोसेसिंग हमें यह होता है कि अगर जो चीज हमने लिखी अपने लेब सब्सक्राइब का नाम बदनाम होता जा रहा था और डाउनफॉल शुरुआ हुआ हुआ था जो यह इतनी गहरी साइंस है आफ्टर ब्रिटिश रूल भी इतने ग्रंथ जला दिये गए बट स्टिल इस अलाइफ तो उसका रीवर्थ हो गया यह क्योंकि कोवीड एक बहुत सब्सक्राइब को हार रहे हैं तो आइड़न दो कि क्या उनका लाइफस्टेल में क्या फरक्या है यह इनको जर्मनी में हो रही है जिसमें की आप चेक्ट कि हमारा एक एक एक्स्ट्रा कुछ कोट जनरेट हो गया DNA में आफ्टर कोवेड या वैक्सिनेशन से उसको खतम करने का भी सिरफ जो आयरवेद में ट्रीक्मेंट है इस कि आप रेगुलर में हल्दी वाटर पीना शुरू करो हम अपने हर पेशिंट को बोलते हैं कि हल्दी वाटर डेली सिरफ आदा चमच एक लास पानी में है रेगुलर इंटेक रखना है बिकॉस इसमेट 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 कि अएरवद का सब्सक्रावन के ऐसिए कर वेस्ट्यमियद कर इसमेट करी इसमें कुछिण है करकें नाइक क्रीम चना नाइक क्रीम है के लिए जो उनको प्रॉब्लम्स आती है एलर्जी की तो उसकी कम्प्रीट रेंज हमारे यहां पर मिल प्राइज जो हैं जो क्वालिटी के साथ वो अफोर्डबल रहते हैं नोमल पेशिंट के लिए बिल्कुल एफोर्डबल रहते हैं और कई बार हम बहुत अच्छे डिस्क और काथ यहां प्लैनित आयरवेदा ऑब्रोड में भी वेलिबल हैं हैं जी कंप्लीट रेंज अमहरा इब्रोड में योड़प में पूरा फुली योड़प में एविलिबल है ज़मारा युश दवारा मेरे को प्रॉब्लम आना स्टार्ट होगी और अलोपेथी की दवाई मैंने PGI होस्पिटल से भी खाई लेकिन मेरे को कोई रिलीफ नहीं मिला उसके बाद मेरी बीमारी जो बढ़ती गई फिर मैंने यूट्यूब पे एक वार मितलब सरका नाम सरका चैनल देखा था प्लाइनेट अरवेदा नाम से तो वहां से मैंने वीडियो देखी काफी सारी उसके बाद मैं यहां पे आई मैं दो हजार चॉबदिस में और मेरे को फाइब मन्त हो गए हैं दवाईयां लेते हु है पहले से और सर बहुत अच्छे से ट्रीट करते हैं और सर मितलब भरोसा देते हैं कि आप बहुत जल्ब ठीक हो जाएंगे अब घर बेटे ऑनलाइन कंसेटेशन्स करें टॉप M.D. अईरुवेदा स्पेशनिस्ट के साथ इंडिया का बेस्ट ऑनलाइन आईरुवेदि क्लिनिक और पाए सारी आईरुवेदिक मेडिसिन्स की होम डिलिवरी वाल्ड वाइड प्राभिम कोई भी हो सलूशन सिर्फ ए अभी कॉल या वाट्साप करें और घर बेटे समाधान पाएं 6209-123456 पर हांजी अब सब बीमारियों का इलाज है बहुत आसान आपकी सेहत से चूड़ी हर समझ्या का समाधान मिल रहा है घर बेटे अब आप दुनिया के किसी भी कोने से टॉप प्लानेट आयरुवेदा पूरे प्लानेट की सेहत का नंबर वन साथी